फिल्म नटवरलाल के बारे में अपने सुना ही होगा, पर इस फिल्म की शूटिंग के लिए कुछ भी सोचा नहीं गया था। स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले तय भी नहीं हुए थे। नटवरलाल के पहले फिल्म राम बलराम की बात चल रही थी। इस फिल्म के लिए amitabh bachchan और धर्मेंद्र को चुना गया। जब तरीक की बात होने लगी तो धर्मेंद्र के दिए गए तरीक वो किसी और प्रोडक्शन के साथ क्लेश को रहा था, इसलिए फिल्म राम बलराम को दो तीन महीने के लिए टाल दिया गया। पर फिल्म के प्रोड्यूसर टोनी और टीटो के दिमाग में आया कि समय बर्बाद नहीं करें और किसी और फिल्म पर काम करना शुरू करें और फिल्म नटवरलाल की बात शुरू हुई। टोनी और टीटो ने राकेश कुमार को डायरेक्टर के रूप में चुना क्योंकि वे चाहते थे कि amitabh bachchan इस फिल्म में काम करें और राकेश की अमिताभ से काफी बनती थी। राकेश कुमार ने amitabh bachchan के साथ पहले भी खून पसीना में काम किया था जो बहुत अच्छी रही। नटवरलाल फिल्म के लिए कास्ट तय था। amitabh bachchan इसमें काम करने के लिए मान गए थे, पर जैसा कि हमने कहा कि स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले तय नहीं हुआ था तो शुरू करना मुश्किल था। फिल्म की शूटिंग कश्मीर में करने का सोचा था और फिल्म के बारे में कुछ सीन तय थे, इसलिए यह सोचा गया कि गाने से ही शूटिंग की शुरुआत होगी। गाने के बोल के लिए टोनी, टीटो, राजेश और राकेश आनंद बख्शी के घर पहुंचे। उनसे जब यह कहा गया कि तीन हफ्ते में इन्हें छह गाने चाहिए तो आनंद बख्शी ने साफ मना कर दिया। आनंद ने कहा कि वे बाकी प्रोड्यूसर के साथ भी काम कर रहे हैं और अभी ये नहीं कर पाएंगे। तो इस पर प्रोड्यूसर ने कहा कि उन्हें सारे गाने साथ में नहीं चाहिए और जैसे जैसे गाना बने वे इन्हें देते रहे। उस समय स्टूडियो की बुकिंग जल्दी से नहीं होती थी और किसी को पता नहीं था कि कब बख्शी उन्हें गाने देंगे। इसी कारण से स्टूडियो को जैसे तैसे राजेश ने बुक कराया। अचानक एक दिन छह बजे शाम को बख्शी राजेश रोशन के घर पहुंचे। हाथ में सिगरेट था तो उन्होंने उसे जलाया और कुछ गुनगुनाने लगे। ठीक से सुनने पर राजेश ने सुना, परदेसिया ये सच है पिया, सब कहते हैं तूने मेरा दिल ले लिया। जिस धुन में बख्शी गा रहे थे राजेश को बड़ा पसंद आया। ठीक पंद्रह मिनट में बख्शी ने राजेश को पूरा गाना सुनाया और अगले पंद्रह मिनट में राजेश ने इस गाने को बहुत अच्छा धुन दे दिया और बन गया फिल्म का सबसे हिट गाना। राजेश ने सोचा कि एक गाना अमिताभ का बच्चों के साथ होना भी अनिवार्य है, पर वे चाहते थे कि अमिताभ खुद अपनी आवाज़ दे इस गाने के लिए क्योंकि तभी सही भाव आएगा। आप यकीन नहीं करेंगे पर उसी दिन वही बैठकर बख्शी ने मेरे पास आओ गाना लिख लिया।
इस गाने को महबूब स्टूडियो में रिकॉर्ड किया गया। आपको बता दें कि इससे पहले अमिताभ ने फिल्म कभी कभी में केवल कुछ पंक्तियां पढ़ी थी, जिसके बाद गाना शुरू होता है। तो अमिताभ का यह पहला गाना था जो उन्हें खुद गाना था। अमिताभ को इस गाने के लिए बहुत प्रशंसा मिली और उनसे और भी गाने को कहा गया। आश्चर्य की बात यह है कि अमिताभ के काम के शुरुआत में उन्हें रेडियो में काम नहीं दिया गया था क्योंकि उनकी आवाज़ भारी है। पर इनके पहले गाने को बहुत पसंद किया गया और यह हिट भी रहा। एक और बात सामने आई कि गाने सब बन गए थे, पर फिल्म के बजट के कारण टोनी और टीटो बख्शी को पैसे नहीं दे पा रहे थे और बख्शी ने कभी उनसे पैसे मांगे भी नहीं। बाद में धीरे धीरे उन्हें उनके पैसे दिए गए। फिल्म को ठग नटवरलाल से धमकी भी मिली क्योंकि उन्हें पसंद नहीं आया कि उनके नाम पर यह फिल्म बनाई गई। उन्होंने लीगल नोटिस भेजकर नाम बदलवाया और इस फिल्म का नाम मिस्टर नटवरलाल रखा गया। पर यह खबर भी आई कि फिल्म का नाम बदल दिया गया क्योंकि नटवरलाल नाम का फिल्म किसी ने पहले से रजिस्टर करा लिया था। लेकिन इस पर भी कुछ प्रोड्यूसर ने कहा कि केवल एक मिस्टर लगाने से नाम बदल नहीं जाता। तो फिल्म का नाम फिर बदलकर Amitabh Bachchan in and mister Natwarlal रखा और आज भी सेंसर सर्टिफिकेट पर यही लिखा है। उन्नीस सौ सत्तासी में जब ठग नटवरलाल को गिरफ्तार किया गया और उनसे पूछा गया कि उन्होंने यह फिल्म देखी है, उन्होंने कहा कि नहीं। जब मैं खुद असली हीरो हूं तो नकली हीरो को क्यों देखूं? फिल्म सुपरहिट भी हुई और लोगों को बहुत पसंद आई। आज भी लोग परदेसिया गाना बड़े शौक से गाते हैं। ऐसे ही और मनोरंजक तथ्यों को जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।